जार्खन को विकास का नया आशिरवाद मिला है छे नई बंदे भारत ट्रेने साड़े छे सो करोर से जाजा की रेलवेब परियोजनाए कनेक्टिविटी और यात्रा सुवीदाओं का विस्तार और इस सब के साथ साथ जार्खन के हजारों लोगों को पी-एम आवास योजना के तहट अपना पक्का घर मैं जार्खन की जनता जनारदन को इन सभी विकास कारियों के लिए बधाई देता इन बंदे भारत ट्रेनों से जो और राज्जे से भी जूड रही है मैं उन सभी को भी बधाई देता हूँ साथ क्यों एक समय था जब आधुनिक सुविधाएं आधुनिक विकास देश की केवल कुछ शेहरों तक सिमीत रहता था जार्जगर्म जैसे राज्जे आधुनिक इंफ्रास्रेक्टर और विकास के मामले में पीछे छूट गए थे लेकिन सबका साथ सबका विकास के मंत्र ने देश की सोच और प्रात्विक्ताओं को बदल दिया है अब देश की प्रात्विक्ता देश का गरीब है अब देश की प्रात्विक्ता देश का आधिवासी है अब देश की प्रात्विक्ता देश का दलीत बंचीत पिछला सवाज है अब देश की प्रात्विक्ता महिला हैं युवा हैं किसान है इसलिए आज दूसरे राज्यों की तरही जारखन को बंदे भारत जैसे हाइट ट्रेक ट्रेने मिल रही है आज दुने की इंफ्रासेक्टर मिल रहा है साथियों आज तेज विकास के लिए हर राज यहर शहर बंदे भारत जैसे हाइट पूर ट्रेन चला चाहता है अभी कुछी दिन पहले मैंने उत्तर और दक्षिन के राज्यों के लिए तीन नई बंदे भारत एस्प्रेस को हरी जन्डी दिखाये थी और आज ताटानगर से पत्ना, ताटानगर से ओडिशा के ब्रह्मपूर राउर केला से डाटनार के होते हुए हावडा, बागलपुर से दुमका होते हावडा, देवगर से गया होते हुए वारानसी और गया से कोडर्मा हुए जन्बाद होते हुए हावडा के लिए बंदेभारत एफपरफ devoted की स्रूरू हुई है और अभी जम मंच पे आवास वित्रान का कारकम चल रहा था उसी समय मैंने जंडी दिखा करके इन सभी वंदे भारत ट्रेनों को बिदाई भी दे दी और वो अपने गंतवे स्थान पर चल पड़ी है पुर्वी भारत ने रेल कनेक्टिविटी की विस्तार से इस पूरे छेत्र के अर्थर प्वगस्ता को मजबूती मिलेगी इन ट्रेनों से कारवबारियों को उचास्त्रों को लाब होगा इससे यहां आर्थिक और सांस्तुरित गतिविद्या भी तेज होगी आप सभी जानते हैं आज देश और दुनिया से लाखों के संख्या में स्रदालू काशी आते हैं काशी से देवगर के लिए बंदे भारत ट्रेनों की सुविदा होगी तो उनमें से बड़ी संख्या में लोग बाबा वैदिनाथ के भी दर्शन करने जाएंगे इससे यहाँ परियटन को बढ़ावा मिलेगा ताटा नगर तो देश का इतना बड़ा उध्योगी केंदर है यातायात के अच्छी सुविदा यहाँ के उध्योगी विकास को और गति देगी परेटां और उद्योगों को बढ़ावा मिलने से जारखन की विवाओं के लिए रोजगार के आउसर भी बढ़े है साथ्यों तेज विकास के लिए आधुने ग्रेरी इंफ्रासेक्चर उत्रा ही जरूरी है इसलिए आज यहां कई नए प्रोजेस पर शुरू किये गए है मदुपूर बाइपास लाइन के अधार चला रखी गई है इसके तयार होने के बाद हावडा दिल्ली मुखे लाइन पर ट्रेडों को रोकनी की जुरत नहीं होगी बाइपास लाइन शुरू होने से गिरिड़े और जसीड़ी के बीच याता की भी कभी समय कम हो जाएगा आज हजाली बाद ताउन कोचिंग डिपो की भी आजार चला रखी गई है इससे कई नए ट्रेने सेवाओं का शुरू करने में सुविदा होगी कुर्फुरा से कनाडवा तक रेल लाइन का दोरी करन होने से जारखन में रेल कनेक्टिविटी और मजबूत हुई है इस सेक्शन से दोरी करन का काम पुरा होने सब स्टील अध्युक से जुड़े माल की दुहार दुलाई और आसान हो जाएगी साथियों जारखन के विकास के लिए केंदर सरकाने राज में निवेश भी बढ़ाया आया और काम की गति भी तेज की गई है इस साल जारखन में रेल इंफर्सेक्टिव के विकास के लिए साथ हजार कडोपिय से जादा का बजेट जिया गया अगर हमें इसके तुलना दस साल पहले मिलने वाले बजेट से करें तो इस सोला गुना ज्यादा है रेल बजेट बढ़ने का असर आप लोग देख रहे हैं आज राज में नई रेल लाइन्स विजाने उनके दोरीकान करने और स्टेशन अपरादुनिक स्विधाए बढ़ाने का काम तेजी से हो रहा है